भारत की खुफिया एजेंसी को अहम जानकारी मिली है, जिसके मुताबिक खालिस्तानी आतंकियों का नया बेस Portugal बन रहा है। भारत के खिलाफ खालिस्तानी साजिश को अंजाम देने के लिए अब Canada, अमेरिका और ब्रिटेन की तरह Portugal में खालिस्तानी आतंकियों ने अपना ऑपरेशनल बेस बना लिया है। पंजाब में सक्रिय अपराधियों को पिछले कुछ महीनों में Portugal से हथियारों की खेप मिली है। पाकिस्तान की आईएसआई Portugal में रह रहे खालिस्तानी आतंकियों को हथियार और पैसे मुहैया करा रही है और वहां से इन हथियारों को पंजाब समेत देश के दूसरे राज्यों में आपराधिक गतिविधियों को अंजाम देने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। पिछले दिनों पंजाब के फिरोजपुर का रहने वाला एक खालिस्तानी आतंकी, जो कि Portugal में टूरिस्ट वीजा पर अवैध रूप से रह रहा है, उसे आईएसआई के एक AK forty seven, MP five machine gun, hand grenade और पिस्टल दिए थे, जिसे उसे पंजाब में सक्रिय अपराधियों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी दी गई थी। पाकिस्तान, Canada और ब्रिटेन में रह रहे खालिस्तानी आतंकी पंजाब में सक्रिय अपराधियों को अपने ग्रुप में शामिल कर रहे हैं और उसके जरिए राज्य में हिंसा फैलाने की लगातार साजिशें रच रहे हैं। खालिस्तानी आतंकवादी आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या को Canada, यूएस और यूके में Khalistan अलगाववाद प्रोपेगेंडा के तौर पर किया जा रहा है। निज्जर की हत्या के बाद इन देशों में अब तक खालिस्तानी समर्थक द्वारा आधा दर्जन प्रदर्शन हो चुके हैं। Khalistan प्रोपेगेंडा की बातों को प्रमुखता से प्रदर्शित किया गया है। दो जुलाई को सैन फ्रांसिस्को में हुआ प्रदर्शन उसी साजिश का हिस्सा है। Canada, यूएस और यूके में हुए इन प्रदर्शनों में गुरपतवंत सिंह पन्नू के सिख फॉर जस्टिस की अहम भूमिका रही है। खुफिया एजेंसी के सूत्रों के मुताबिक एक और विदेश में हिंसक प्रदर्शन और खालिस्तानी प्रोपेगेंडा की प्रदर्शन को निज्जर की हत्या के बाद पन्नू और उनका संगठन हवा दे रहा है, तो दूसरी ओर वह भारत में प्रोपेगेंडा पोस्टर पंजाब के इलाकों में लगवाने की भी तैयारी कर रहा है। भारतीय जांच एजेंसी एनआईए विदेश में सैन फ्रांसिस्को, सरे और लंदन में पन्नू की इस प्रोपेगेंडा भूमिका की जांच कर रही है, तो भारत में पंजाब पुलिस उसकी शातिराना साजिश की तफ्तीश कर रही है।